एक बार की बात है, एक लड़की अपने छोटे छोटे कदमों से लकड़ी काटने के लिए जंगल की ओर बढ़ रही थी। जब वो कुल्हाड़ी से पेड़ काटने लगी तो उसने देखा एक तेंदुआ सामने से दबे पांव उसकी तरफ बढ़ रहा है। उस तेंदुए की आंख में एक डरावनी ज्वाला धधक रही थी। उस लड़की की कुल्हाड़ी की आवाज जो एक पेड़ को काट रही थी, उस तेंदुए की कर्कश दहाड़ में डूबने लगी। खुद को अकेला देख लड़की को एहसास हो चुका था, या तो युद्ध या समर्पण। बचपन में खेलने की उम्र को जमीन में दफन करके जंगल आई ये लड़की समर्पण जैसा कुछ जानती ही नहीं थी कि तभी कुल्हाड़ी हवा में झूमती है और उस तेंदुए के सर को लेकर उसके धड़ से अलग जमीन पर जा गिरती है। ये लड़की थी महारानी लक्ष्मीबाई की ढाल, उनकी सेना की प्रमुख झलकारी बाई, जिनके किस्से इतिहास के पन्नों से अब बाहर आने लगे हैं। झलकारी बाई कोली जाति से थीं, जिनकी गिनती एस सी वर्ग में हुआ करती थी। ये भूमिका बनाने का मकसद था आपको एक फिल्म की याद दिलाना, जिसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बताता है कि आपने वो फिल्म नहीं देखी होगी। फिल्म थी kangana ranaut की मणिकर्णिका।
खड़ी हुई।
इस फिल्म में कंगना एक राष्ट्रवादी शैली के साथ लक्ष्मीबाई का किरदार निभा रही थी, लेकिन वो इससे एक सबक लेना भूल गई। अगर आप कोई लड़ाई जीतना चाहती हैं तो आपको झलकारी बाई को अपने साथ रखना ही होगा। लेकिन ऊंची जाति की kangana ranaut ने वह किया जो भारतीय राजनीति में एक बड़ा पाप माना जाता है। उन्होंने एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए आरक्षण की संवैधानिक गारंटी वाली नीति के खिलाफ बात कही। उन्होंने एक ट्वीट किया, कास्ट सिस्टम को हमारा आधुनिक भारत खारिज करता आया है। छोटे शहरों में हर कोई जानता है कि जाति व्यवस्था को अब लॉ एंड ऑर्डर स्वीकार नहीं करता। यह बस कुछ लोगों के लिए एक सैडिस्टिक प्लेजर से ज्यादा कुछ नहीं है। केवल हमारा संविधान आरक्षण के मामले में इसे कायम रखे हुए है, इसे जाने दें। आइए इसके बारे में बात करें। कंगना ने कहा कि आरक्षण की वजह से मेरिटधारी डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट आदि को काफी नुकसान होता है।
जब कंगना ने कहा कि आधुनिक भारत ने जाति व्यवस्था को खारिज किया है, तभी एक दलित छात्र रोहित वेमुला की जिंदगी मनुवाद के भेंट चढ़ रही थी। वही वक्त था जब बदायूं में दो दलित लड़कियों के साथ सामूहिक बलात्कार किया गया था। वही वक्त था जब यू पी सरकार ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्तियों में O B C, S C, S T के पदों पर भी सवर्णों का चयन कर लिया था और दलित बच्चों पर पुलिस लाठियां चला रही थी। क्या कारण है कि मेन स्ट्रीम मीडिया में एक भी संपादक दलित समाज से नहीं है? अगर हम सिनेमा की ही बात करें तो मुझे सिनेमा में भी कोई बड़ा नाम याद नहीं आता जो इस समाज से हो, खासतौर पर बॉलीवुड में। आरक्षण खत्म होना चाहिए, लेकिन उससे पहले आप और आप जैसे सवर्ण अपनी जाति पर गर्व करना तो छोड़े।
क्या आपने कभी पता करने की कोशिश की है कि सीवर साफ करने वालों की जाति क्या होती है? आप मुलाकरम के बारे में जानती होंगी। इनमें पिछड़ी जाति की महिलाओं को मंदिर में भेज दिया जाता था और वहां उनका यौन शोषण किया जाता था। इसी तरह मुलाकरम में पिछड़ी जाति की महिलाओं को अपनी छाती ढकने की अनुमति नहीं थी। अगर कोई महिला इसे ढकती तो उसे टैक्स देना होता था, ब्रेस्ट टैक्स। गौर कीजिए, ये सब इसी समाज से आने वाली महिलाओं के साथ ही होता था। ऐसे तमाम उदाहरण हैं जो ये बखान करते हैं कि आजादी के सतहत्तर साल बाद भी अब तक जातिवाद की जड़ें बहुत मजबूत कड़ी हुई हैं। कंगना की मनुवादी विचारधारा उनको भाजपा की राजनीति में हर दिन मजबूत करती रही और आज वो सांसदी का चुनाव मोदी के नेतृत्व में लड़ने जा रही हैं।
वो कंगना जो किसान विरोधी भी हैं, किसानों को खालिस्तानी आतंकवादी कहती हैं। जिस आंदोलन में सात सौ से ज्यादा किसान शहीद हुए, उस आंदोलन के खत्म होने के बाद आप उनके बारे में लिखती हैं, खालिस्तानियों को मच्छरों की तरह कुचल दिया, खालिस्तानी आतंकवादी सरकार की बाह मरोड़ रहे थे। और ये सब आप कर रही थी ताकि आप सांसद बन सकें। क्या एक पब्लिक फिगर रहते हुए आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि आप अपने समाज के प्रति दयालु रहें, मददगार रहें? चलिए, ये सब आपके बस का नहीं था, आप संवेदनशील भी न रह सकीं। आपकी बदजुबानी की दास्तां बयां करनी हो तो आप पर कई थानों में चल रहे आठ मुकदमे सारी कहानी कह देते हैं, जो अधिकतर मानहानि से जुड़े हुए हैं। लेकिन एक मुकदमा आप पर कला की चोरी करने का भी लगाया हुआ है। चोरी के बाद भी पिछले कुछ सालों से लगातार फ्लॉप देने वाली एक्ट्रेस अब ना तो खुद को एक अभिनेत्री कह पा रही होंगी और नेत्री तो कहने लायक होंगी या नहीं। ऐसी एक असंवेदनशील और बकलोल प्रत्याशी को mandi की जनता कैसे स्वीकार करेगी, करेगी भी या नहीं, वो तो वक्त ही बताएगा। कंगना जिस गांव में जन्मी हैं उसी गांव में आज वोट मांगने जाती हैं तो लोगों से ये ज़रूर कहती हैं कि मैं तो इसी गांव की हूं, मुझे वोट ज़रूर देना। लेकिन जब हमने इसी गांव के आशीष शर्मा से बात की, जो कंगना के पड़ोसी भी हैं, तो उन्होंने क्या कहा सुन लीजिए।
ये इतना ज़्यादा अगर आप ऐसा बोले कि गांव के साथ मिलना जुलना या किसी के साथ उठना बैठना, कोई गांव के फंक्शन या कोई सुख दुख में मतलब कि खड़े होना, तो वो अभी तक तो मुझे नहीं लगता कि अभी इन्होंने ऐसी कोई कार्य किया है। पिछले साल की बात है तो देख लीजिए, हिमाचल में इतना बड़ा फ्लड आया और मनाली में ही बहुत नुकसान हुआ, तो मतलब कि इन्होंने कभी रियलाइज़ नहीं किया या फिर कभी यहाँ आके गांव वालों से या किसी मनाली के किसी भी पर्सन से नहीं पूछा होगा कि यहाँ कैसी स्थिति है या फिर कैसा रहा या क्या है, कोई मदद की ज़रूरत है या कुछ भी, तो मतलब इस तरीके का कुछ भी नहीं है।
जो व्यक्ति अपने क्षेत्र में कभी अपने लोगों के साथ रूबरू नहीं हुआ, उनके दुख दर्द में शामिल नहीं हुआ, वो अचानक कह रहा है कि समाज की सेवा करना चाहता है। जनता अब भेद करने लगी है कि किसे सत्ता की ताकत से लगाव है और किसे समाज की सेवा से।
बड़ा वाजिब सवाल है कि अगर सच में आप समाज की सेवा करना चाहती तो मनाली में आई बाढ़ में आप कहां थी?
आशीष ने बताया कि मनाली में आई बाढ़ के दौरान कंगना कभी अपने क्षेत्र का हाल लेने तक नहीं आई। कोई मदद की तो उम्मीद ही उनसे क्या ही की जा सकती थी। हमने आशीष से पूछा, क्या कंगना कभी अपने गांव आई हैं? आशीष ने बताया, कोरोना के दौरान अपने गांव वाले घर दो तीन महीनों के लिए आई थी। उस दौरान वो अक्सर बात बात पे पुलिस को बुलाकर गांव वालों को परेशान करती रहती थी।
रहता था कि इन्होंने एक दो बार पुलिस बुला ली बिना मतलब से, किसी बिना किसी कारणवश जो है कि गांव वालों के ऊपर शायद ब्लेम भी किया, बट।
मुमकिन है कि इन्हीं हरकतों की वजह से कंगना की चुनावी सभाओं में सत्तर प्रतिशत कुर्सियां खाली रह जाती हों। वैसे भी उनकी चुनावी सभाओं में जय श्री राम और मोदी जी की जी हुजूरी के अलावा होता भी कुछ कहां है। इस पूरे प्रकरण में गोदी मीडिया की भी तारीफ करनी होगी, जिसने हर तरह के अपने खास कार्यक्रमों में कंगना को जगह दी। वहीं कंगना की भी इंटेलिजेंस ने उन्हें निराश नहीं किया। भले ही एक कार्यक्रम में वो ये कहती हुई सुनी जा रही थी कि सुभाष चंद्र बोस देश के पहले प्रधानमंत्री थे।
नहीं, पहले मुझे ये बात आज क्लियर करने दीजिए। जब हमें आजादी मिली तो the first prime minister of India Subhash Chandra Bose, वो कहाँ गए?
कभी कह रही थी उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारे देश को आजादी भीख में मिली थी, जबकि असली आजादी तो दो हज़ार चौदह में मिली, जब narendra modi देश के प्रधानमंत्री बने।
वो आजादी नहीं थी, वो भीख थी, और जो आजादी मिली है वो दो हज़ार चौदह में मिली।
और इस तरह उन्होंने सैकड़ों हजारों उन आजादी के क्रांतिकारियों को अपमानित कर दिया जिनकी वजह से उन्हें यह कहने की भी सहूलियत मिली है। कुछ दिनों बाद कंगना एक चैनल पर अपने इस बयान पर कोई अफसोस नहीं है दर्ज करती हुई भी देखी गई। उनकी इसी बुद्धिमत्ता का उपयोग कर गोदी मीडिया टी आर पी बटोरता रहता है, लेकिन एक लोकतंत्र के लिए गंभीर सवाल भी छोड़ जाता है। क्या ऐसे प्रत्याशियों को संसद की तरफ देखने का भी मौका मिलना चाहिए? और इस कड़ी में सिर्फ कंगना ही क्यों? बहुत बड़ी लिस्ट होगी ऐसे नेताओं की अगर हम ईमानदारी से पार्लियामेंट की छंटनी करने बैठ जाएं तो।
mandi की लोकसभा सीट से भाजपा की कंगना के सामने हैं congress के विक्रमादित्य। एक चुनावी सभा में कंगना ने विक्रमादित्य को लेकर कहा कि एक बड़ा पप्पू दिल्ली में है और एक छोटा पप्पू हिमाचल में। कंगना के मुंह से ऐसे शब्दों का निकलना कोई नई बात नहीं थी, लेकिन उनका यह गुस्सा इसलिए भी था कि उन पर गौ मांस खाने के आरोप लगाए जा रहे थे। विक्रमादित्य ने लिखा था, himachal pradesh देवी देवताओं का पवित्र स्थल है, ये देवभूमि है, यहाँ गौ मांस का सेवन करने वाले चुनाव लड़ें, ये हमारी संस्कृति के लिए चिंता का विषय है जिसका राजनीति से कोई सरोकार नहीं है। जिसकी सफाई में उन्होंने कहा कि वो रेड मीट नहीं खाती, मतलब मछली को मारकर खाना जीव हत्या नहीं है क्या? कंगना ने कहा कि वो आयुर्वेदिक जीवन शैली का पालन करती हैं। कौन सी आयुर्वेदिक शैली आपको किसी भी तरह का मीट खाने की इजाजत देती है?
आपका हर भाषण जय श्री राम से शुरू होकर मोदी को जिताना है पर खत्म हो जाता है। क्या राम का नाम लेते वक्त आपको लज्जा नहीं आती? क्या व्हाइट मीट मांस नहीं होता? कुछ दिन पहले महाराष्ट्र congress नेता विजय वडेट्टीवार ने भी kangana ranaut पर आरोप लगाया था कि himachal pradesh की mandi सीट से bjp की लोकसभा उम्मीदवार और बॉलीवुड अभिनेत्री kangana ranaut ने पिछले दिनों कहा था कि वो बीफ खाती हैं।
himachal pradesh से लोकसभा के चार सांसद चुने जाते हैं। इन्हीं में से एक mandi loksabha seat भी है। दो रियासतों mandi और सुकेत के विलय के साथ mandi जिले का गठन उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया था। mandi और सुकेत के राजा बंगाल के सेन वंश से ताल्लुक रखते थे। वे महाभारत के पांडवों से अपने वंश की कड़ी जोड़ते हैं। माना जाता है कि इनके पूर्वजों ने इंद्रप्रस्थ यानी दिल्ली में सत्रह सौ वर्षों तक शासन किया। अजबर सेन नामक राजा ने पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में mandi शहर को बसाया। सत्रहवीं शताब्दी में सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह mandi पहुंचे। इस तरह से mandi अपने साथ इतिहास की महत्वपूर्ण कड़ियां जोड़े हुए है। साल उन्नीस सौ इक्यावन बावन में देश के पहले आम चुनाव हुए, तब mandi नाम से लोकसभा सीट नहीं थी। पहले चुनाव में mandi महासू नाम से सीट थी, जिस पर congress से अमृत कौर को जीत मिली थी, जबकि पिछले दोनों आम चुनावों चौदह और उन्नीस में यहां से भाजपा जीती। दोनों बार भाजपा के सांसद थे राम स्वरूप शर्मा। bjp उम्मीदवार को अड़सठ दशमलव पिछहत्तर प्रतिशत वोट मिले, जबकि congress उम्मीदवार को पच्चीस दशमलव अड़सठ फीसदी। राम स्वरूप शर्मा की दो हज़ार इक्कीस में मृत्यु हो गई, जिससे उपचुनाव की स्थिति पैदा हो गई। उपचुनाव में congress की प्रतिभा सिंह ने भाजपा के खुशहाल ठाकुर को हरा दिया। प्रतिभा सिंह ने bjp उम्मीदवार को आठ हजार सात सौ छियासठ वोटों से हराया। प्रतिभा सिंह को तीन लाख पैंसठ हजार छह सौ पचास वोट मिले, जबकि bjp के उम्मीदवार को तीन लाख छप्पन हजार वोट। इस तरह प्रतिभा तीसरी बार mandi loksabha seat से सांसद चुनी गई, जो पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की पत्नी है। इस बार congress के सीट के उम्मीदवार विक्रमादित्य सिंह मौजूदा congress सांसद प्रतिभा सिंह के बेटे हैं। इनका परिवार mandi loksabha seat का छह बार प्रतिनिधित्व कर चुका है। यहां के जातीय समीकरण की बात करें तो mandi लोकसभा क्षेत्र में तैंतीस दशमलव छह फीसदी राजपूत आबादी है, जबकि इक्कीस दशमलव चार फीसदी ब्राह्मण। mandi में अनुसूचित जाति की आबादी उनतीस दशमलव आठ पांच फीसदी है, जो ब्राह्मणों से अधिक है। लेकिन इस सीट पर अब तक सिर्फ एक बार अनुसूचित जाति का सांसद चुना गया है। गोपीराम साल उन्नीस सौ बावन आम चुनाव में पहली बार सांसद चुने गए थे। mandi लोकसभा क्षेत्र में सत्रह विधानसभा सीटें आती हैं। इसमें से बारह सीटों पर bjp का कब्जा है।
bjp में कुछ लोग कंगना को टिकट दिए जाने से नाराज चल रहे हैं। भले बड़े नेता कुछ न कहें, लेकिन उनके साथ साथ चलने वाले लोग अंदर ही अंदर क्या करेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। आलाकमान को सिरदर्द देने वालों में पार्टी के पूर्व अध्यक्ष महेश्वर सिंह भी शामिल हैं। इन्होंने कंगना को टिकट देने के फैसले की समीक्षा की मांग की है। फिलहाल तो क्वीन और राजा का मुकाबला देखने लायक होगा। आपको क्या लगता है, कंगना या विक्रमादित्य? कमेंट करके बताइए। वीडियो को शेयर कर दीजिए और Molitics को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो हमें लिखकर जरूर भेजें। शुक्रिया।